Corona संक्रमण की वैक्सीन का हर किसी को बेसब्री से इंतजार है। इसके लिए विश्व भर में प्रयास चल रहे हैं। वहीं रूस की corona vaccine हिमाचल के बद्दी में तैयार की जाएगी। सोलन जिले के बद्दी क्षेत्र की कंपनी पेनेशिया से इस संबंध में करार हुआ है। दिसंबर में कंपनी रूस के स्पुतनिक टीके का उत्पादन शुरू करेगी। बताया जा रहा है कि सिरमौर जिले के पांवटा में स्थापित मैनकाइंड कंपनी के साथ भी दवा की मार्केटिंग को लेकर बातचीत चल रही है। सूत्रों के अनुसार पेनेशिया से करार से पहले बद्दी की दो और कंपनियां डॉक्टर रेड्डी और हेट्रो से वैक्सीन तैयार करने के लिए रूस की ओर से बातचीत चल रही थी, लेकिन उत्तर भारत में वैक्सीन बनाने वाली पेनेशिया ही एकमात्र कंपनी है, इसलिए रूस ने इस कंपनी के साथ करार किया है। जानकारों का कहना है कि पेनेशिया फार्मा कंपनी में रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्लांट तो नहीं है, इसलिए यह कंपनी दूसरों के लिए ही काम कर सकती है। रूस भारत की दवा कंपनी में इस वैक्सीन को तैयार कराना चाहती है, इसलिए बद्दी की कंपनी इसे तैयार करेगी। बताया जा रहा है कि इसकी वैक्सीन बनाने के लिए कंपनी को तकनीकी ट्रांसफर हो चुकी है। कंपनी के प्लांट हेड राजेश चोपड़ा ने बताया कि वह इस संबंध में जानकारी साझा नहीं कर सकते। यह जो भी हो रहा है उसके लिए सरकार या पी एम कार्यालय, केंद्र सरकार ही जानकारी दे सकती है। क्या बोले अधिकारी? मनीष कपूर, अतिरिक्त ड्रग कंट्रोलर ने बताया कि बद्दी स्थित पेनेशिया कंपनी वैक्सीन तैयार करेगी। पेनेशिया उत्तर भारत की ऐसी कंपनी है जो वैक्सीन बनाती है। गौरतलब है कि हिमाचल के सोलन जिले में बड़ी फार्मा कंपनियां हैं। यहां पर एशिया की तीस फीसदी दवाओं का उत्पादन होता है। बद्दी को फार्मा हब के तौर पर जाना जाता है। इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही coronavirus vaccine से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।